इंदरगढ़ नगर में शीतला माता के प्रकट उत्सव पर रथ यात्रा धूमधाम से निकाली गई। रथ यात्रा का जगह जगह हुआ स्वागत, हलवा पूड़ी सब्जी और मीठा शरबत का हुआ वितरण। वहीं इंदरगढ़ में शीतला माता के प्रकट उत्सव के अवसर पर नगर में भव्य रथ यात्रा निकाली गई। ये कार्यक्रम सनातन धर्म में नवाचार के रूप में देखा जा रहा है। रथ यात्रा को लेकर नगर में उत्साह का माहौल देखने को मिला। रथ यात्रा के दौरान नगर के स्थानीय निवासियों, दुकानदारों ने जगह जगह रथ यात्रा में शामिल होने वाले भक्तों के स्वागत के लिए हलवा और शरबत का वितरण किया गया। इसके साथ ही रथ यात्रा का दुकानदारों ने पुष्प वर्षा का स्वागत किया। प्रातःकाल शीतला माता देवी का जलाभिषेक हुआ और उनका पंचामृत स्नान कराया गया और आरती संपन्न हुई। रथ यात्रा में ददरोहा धाम हनुमान मंदिर के महामंडलेश्वर रामदास महाराज और गणेश महाराज, पुजारी गोलू पंडा, वहीं पंडित अंशुल महाराज सहित सैकड़ों के धर्म प्रेमी मुख्य रूप से उपस्थित थे। शीतला माता की प्रतिमा वैसे तो अचल है, एक बार जहां स्थापित होने के बाद दोबारा उठाया नहीं जा सकता। इसीलिए दशकों से निकाले जाने वाले ढोल ग्यारस उत्सव के दौरान कभी भी शीतला माता का विमान ढोल ग्यारस उत्सव में शामिल नहीं हुआ। लेकिन अब आधुनिकता के चलते धर्म में नवाचार हुआ और शीतला माता की रथ यात्रा निकाली जाने लगी है। ये द्वितीय वर्ष निकाली गई रथ यात्रा में स्थानीय निवासियों और दुकानदारों सहित महिला भक्तों ने जमकर भागीदारी की और फूल पुष्प बरसाते हुए रथ यात्रा में शामिल हुए। कहते हैं शीतला माता की मूर्ति अंदर बस्ती निवासी हाजम खां को पिचासी वर्ष पूर्व मिली थी। जनचर्चा अनुसार रात को शीतला माता ने आजम खां को स्वप्न में दर्शन दिए थे कि मैं गहरे पानी में मिट्टी के नीचे दबी हुई हूँ, मुझे यहाँ से निकालो। ये बात आजम खां ने अपने साथियों को बताई। समस्या ये थी कि जिस स्थान पर खाई में शीतला माता पानी के नीचे बैठी थी वहाँ बहुत ही गहराई थी और पानी भरा हुआ था, वहाँ जाना किसी खतरे से खाली नहीं था। लेकिन आजम खान ने निर्णय लिया कि वे गहरे पानी में उतरकर माता शीतला को निकाल कर लाएंगे। देखते ही देखते आजम खां गहरे पानी में कूद गए और माता शीतला की मूर्ति हाथ में लेकर बाहर आ गए और पास ही पीपल के पेड़ पर बने चबूतरे पर शीतला माता स्थापित कर दी गई। पानी शीतल से निकलने के कारण ही उनका नाम शीतला पड़ा है। ये वाकया करीब पिचासी वर्ष पूर्व का बताया जाता है। जयदयाल दांतरे प्रथम पुजारी बनाए गए। वर्तमान समय में उन्हीं के वंशज शीतला माता मंदिर के पुजारी हैं। शिवरमन सिंह राठौर की रिपोर्ट।